नमस्कार दोस्तों, ग्रीष्म ऋतु की शुरुआत हो चुकी है और इस ऋतु में दूध का फटना एक आम बात है, लेकिन अब चिंता की कोई बात नहीं है। दूध फटना माने पनीर और मटर की पार्टी होना। तो आइए इसी पर हमने आज ये वीडियो बनाया है। तो चलिए, ये एक किलो दूध हमारा फट चुका है। देखिए किस तरह से छेने और पानी अलग-अलग दिख रहे हैं आपको। ये देखिए, हमको गैस जला करके रखनी है। अगर आपका दूध पूरी तरह फट जाए तो उसको चढ़ा रहने दें। ये देखिए, और आंच को बिल्कुल स्लो रखना है। तेज़ आंच में क्या होता है कि नीचे से दूध जलने लगता है तो हमारा पनीर अच्छा नहीं बनता है। इसलिए इसको चम्मच से हम नीचे चलाते रहेंगे कि अच्छी तरह से दूध हमारा फट जाए। फिर इसको गैस को बंद करके इसको ठंडा होने देंगे। ये देखिए, हमारा दूध ठंडा हो चुका है, फटा हुआ दूध। अब हम कोई भी बर्तन से या गंजी ले लीजिए, आपके पास जो बर्तन हो। हमने कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। ये देखिए, कोई भी वाइट कलर के कॉटन का कपड़ा, सूती कपड़ा आप ले सकती हैं। हमने रुमाल का लिया हुआ है, कोई साफ़ सुथरा रहना चाहिए कपड़ा। ये देखिए, हमारा दूध पूरी तरह फट गया है। अब इसको इस कपड़े के ऊपर ये गंजी को हम पलट देंगे दूध की, फटे हुए दूध की। ये देखिए, और इसको अच्छी तरह से छान लेंगे, पानी को और छेने को इसको अलग-अलग कर लेंगे हम रुमाल से। ये देखिए, इस पानी का इस्तेमाल आप आटा सानने में कर सकते हैं और इसमें आप अगर दही का जामन डाल दें और रात भर छोड़ दें तो अगले दिन ये बढ़िया बेहतरीन मट्ठा बन जाता है। इसको आप कढ़ी वगैरह के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, हमने बढ़िया से इसको टाइट बांध देना है इसको और कस के प्रेस करते रहना है, पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए इसके अंदर। अब हमने एक थाली या परात जो भी आपके पास हो उसमें इसको हाथ से थोड़ी देर प्रेस करके रखना है, ये दबा के। देखिए पानी साइड में बह रहा है इसका। ये देखिए, जब तक पानी बहता रहेगा तब तक हमको दबा के रखना है। फिर इसके बाद हमको कोई वजनी कोई भी सामान इसके ऊपर रख देना है, जैसे आपके घर में जो भी सामान हो, चकला रख सकते हैं अपन जिसमें रोटी बेलते हैं, या सिलौटी रख सकते हैं जिसमें कि हम लोग मसाले वगैरह पीसते हैं। मैंने तो आटे का डब्बा रख दिया है इसके ऊपर। ये देखिए, इसको डेढ़ से दो घंटे तक आपको दबा के रखना है। अब देखिए पूरा सूख के पूरा हमारा पनीर रेडी हो चुका है। ये देखिए, वाइट कपड़े का इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि जिससे कलर ना लग जाए और कॉटन के कपड़े का कलर छूट जाता है। वाइट कपड़े में पनीर हमारा बिल्कुल वाइट रहता है। ये देखिए कितना सॉफ्ट पनीर बन गया है हमारा। ये देखिए, बहुत सॉफ्ट और बहुत ही फ्रेश पनीर है ये। इसके बाद आप इसको एक डेढ़ घंटे तक फ्रिज में भी रख सकते हैं जिससे ये थोड़ा टाइट हो जाएगा। ये देखिए, इसको फ्रिज में रखने के बाद आप इसको, ये देखिए काफ़ी बढ़िया पनीर बना हुआ है। एक किलो में अच्छा दूध है अगर तो 200 ग्राम तक पनीर बढ़िया बन जाता है, बेहतरीन। ये देखिए हमारा पनीर रेडी हो चुका है। अब इससे आप कुछ भी आइटम बना सकते हैं, मटर पनीर बना सकते हैं। ये देखिए रेडी हो गया है पनीर। आपको अगर हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।